ट्रेड्स, रिस्क रिवॉर्ड और इस क्लैरिफिकेशन का बाजार पे और अदानी स्टॉक्स पे क्या असर पड़ेगा, ये डिस्कस करते हैं। निकुंज हमारे साथ आ चुके हैं स्टूडियोज में, उन्होंने लंबी बात की, हम एक पूरी बातचीत आपको दोबारा सुनवाएंगे। निकुंज, एक तो होता है क्लैरिफिकेशन और दूसरा, क्योंकि आपका इतने सालों का अनुभव है, रीडिंग बिटवीन द लाइंस, आपने अदानी मैनेजमेंट के कमेंट्री का क्या मायने निकाला बाजार के हिसाब से?
देखिए अजय, आप स्टोरी को आगे लेते हैं या ट्रेंड को आगे समझते हैं। अब क्यों गिरा इज नॉट द पॉइंट. क्या Adani Group ऑफ स्टॉक्स और गिर सकते हैं? फर्स्ट। सेकंड, एफपीओ अगर आ, नहीं सेल थ्रू होता है, अगर एफपीओ फेल हो जाता है तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा, और अगर वह सेल थ्रू या सब्सक्राइब हो जाता है तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा।
हो जाता है,
अडानी मैनेजमेंट बोल रहा है जी हम कॉन्फिडेंट हैं इशू विल गो थ्रू, और जब मैनेजमेंट इतनी कॉन्फिडेंस, इतने दमदार छाती ठोक करके बोलता है जी इशू विल सेल थ्रू, तो लगता है इशू विल सेल थ्रू.
छाती ठोक के जैसे कहीं से कंफर्ट आ रहा है,
उसके अंदर रिटेल इन्वेस्टर नहीं आएगा, आना भी नहीं चाहिए। लॉजिकल है कि भाई अगर अडानी एंटरप्राइज का स्टॉक प्राइस जो है अगर एफपीओ से 10% नीचे है तो रिटेल इन्वेस्टर को कोई लॉजिक ही नहीं आने का।
आपके लिए बनता नहीं है।
यह जो शेयर है इसके अंदर एसेट्स हैं, एसेट प्लेटफॉर्म है, इसके अंदर इंफ्रा बिजनेस है, गैस बिजनेस है, एयरपोर्ट बिजनेस है, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन बिजनेस है, तो ये लंबी अवधि के निवेशकों के लिए बहुत अच्छा है।
इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन
तो रिटेल इन्वेस्टर जो कि एक
शायद तीन से छह महीने, एक साल मैक्सिमम।
आईपीओ पॉप के लिए आता है, एफपीओ के अंदर डिस्काउंट्स देख करके आता है, आई थिंक रिटेल इन्वेस्टर नहीं आएगा।
हाँ
मगर क्योंकि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने अगर कॉन्फिडेंस दिखाया तो issue will go through. If issue goes through तो आप ये बोलोगे जी Adani Group ऑफ स्टॉक्स के अंदर जो हमने गिरावट देखी थी शायद वो गिरावट रुक सकती है। एक फैक्टर हुआ है। सेकंड फैक्टर है जी, क्या पूरा का पूरा आज जो मार्केट है केवल इन्हीं स्टॉक्स पे ही रहेगा? जी नहीं, नतीजे आए हैं, बजट है, नतीजे आने वाले हैं, एफओएमसी है, तो market in L N T है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आने वाला बजट है साहब, हम बजट कैसे भूल सकते हैं, yes.
बिल्कुल सही कहा। L N T S B I बहुत बड़ा बजट है,
बड़ा बजट है, तो मार्केट उन पहलू पर भी बात करेगा। तो एक बार एफपीओ अगर निकल जाता है और Adani Group of stock settle हो जाते हैं, देखिए आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों स्टॉक्स प्राइसेस सेटल होंगे, और, और अगर स्टॉक प्राइसेस सेटल हो जाते हैं तो मार्केट अब आगे बढ़ेगा। मार्केट में second half of the trade में if the stocks don't fall, markets will start talking about budget से क्या आ सकता है, एफओएमसी से हमें क्या उम्मीद रखनी चाहिए, एल एन टी के नतीजों से आज क्या क्यों हमें मिलता है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से हम क्या उम्मीद रखेंगे। तो हम कहते हैं ना कि this can not be the centre of universe.
बिल्कुल,
Friday को सेंटर ऑफ द यूनिवर्स हो चुका था, अब आगे बात आगे बढ़ चुकी है।
बट अब बात आगे बढ़ चुकी है।
एक अब ये स्टोरी है जी, एक foreign research stroke hedge fund ने रिपोर्ट निकाली, अडानी ने इसको डिनाई करा, उन्होंने 400 पेज का एक लेटर लिखा, उसके बाद उन्होंने एक फिर क्लैरिफिकेशन दिए। ये वाद विवाद तो चलता रहेगा, हम केवल फैक्ट रिपोर्टिंग कर रहे हैं। फैक्ट रिपोर्टिंग ये है कि एक रिपोर्ट आई, स्टॉक्स में प्रभाव पड़ा, एफपीओ को लेकर के मार्केट को चिंता है, मैनेजमेंट बोल रहा है एफपीओ चला सेल थ्रू हो जाएगा, अगर एफपीओ सेल थ्रू हो जाएगा तो हो सकता है इन स्टॉक्स के अंदर जो वॉलेटिलिटी है थोड़ी थम सी जाए, मगर from in market standpoint this is not the only story and will not be the only story for next two days.
बिल्कुल, ये तो बात हो गई Adani Group स्टॉक्स की।
जैसा कि आपने कहा, आप आगे बढ़ते हैं बैंकिंग स्टॉक्स के बारे में। पूरे बैंक्स को एक भाव से बेचा दो दिन, आपको वहाँ वैल्यू दिख रही है?
देखिए बैंक्स चल भी चुके थे। बैंक्स में हमने देखा था कि एक तरफा मूव आया था।
हाँ,
सितंबर अक्टूबर के बाद एक प्रकार का जो मूव आया था वह भी काफ़ी ज़्यादा मूव आया था।
ऑलमोस्ट फोर्टी फोर थाउजेंड,
समझना यह है कि क्या बैंक्स के अंदर कोई चिंता का विषय है। हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्टेटमेंट देखा, उन स्टेटमेंट से लगता नहीं है कि बैंक्स के अंदर कोई लेंडिंग को लेकर के समस्या आने वाली है।
बिल्कुल
दूसरा, बैंक्स देखिए स्टॉक प्राइस पर आपको पैसे नहीं देते हैं, वो आपको अंडरलाइंग एसेट प्राइस पे पैसे देते हैं। जो उनकी लेवरेज होती है वह शेयर प्राइस से लेवरेज नहीं होती है, वो होती है एसेट। तो कौन सी एसेट्स हैं Adani Group ऑफ कंपनीज में जिनकी वजह से बैंक्स को समस्या हो सकती है, तो वो भी नहीं लगता है।
इंश्योरेंस
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने रिकॉर्ड पे बोला है। तो आगे पीछे बैंक्स में मुझे लगता है कि जो गिरावट का माहौल है वह थम सकता है। मगर जो बड़ा इशू रहेगा जे वह रहेगा कि बजट के अंदर क्या आ सकता है और उसका इम्पैक्ट क्या आएगा।
आ सकता है।
क्या शॉर्ट टर्म का जो टैक्स स्ट्रक्चर है जो भी पंद्रह परसेंट है, क्या वह चेंज होगा? अगर वह चेंज होगा तो मार्केट में नर्वसनेस जरूर आएगी।
ओके,
क्या लॉन्ग टर्म की डेफिनेशन एक साल से दो साल हो सकती है? अगर वो एक साल से दो साल होती है तो मुझे नहीं लगता है कि बहुत बड़ा सेल ऑफ इवेंट है।
बाजार में
हो सकता है एक नीजक रिएक्शन आ जाए मार्केट के अंदर। मगर तीन चीज़ें हुई हैं, Adani Group ऑफ स्टॉक्स में सेल ऑफ, एफआई की बली बिकवाली, निफ्टी टेक्निकल लेवल से नीचे जा चुका है और budget is round the corner.
बिकवाली बड़ी,
जब ये चारों चीज़ें एक साथ आती है तो मार्केट के अंदर एक प्रकार का मंथन हो रहा है। तो मेरा यह मानना है कि मार्केट में इस समय मंथन हो रहा है और जब मंथन होता है तो विष एक समय निकलता है, अमृत एक समय निकलता है।
अमृत एक तरफ, अमृत किस तरफ है ये बताइए हमारे व्यूअर्स के, <laughs> हमारे व्यूअर्स के लिए
हाँ, वही रिटेलर्स को चाहिए सर। एक्चुअली मेरा क्वेश्चन यही है कि रिटेलर इस समय क्या करे, इतनी सारी चीजें
क्या करें?
इस समय कुछ नहीं करना चाहिए, इस समय कुछ नहीं करना चाहिए।
हो रही है, रिटेलर को समझ ही नहीं आ रहा कि करे क्या वो।
मार्केट के अंदर कोई रूल बुक में नहीं लिखा है कि आपको रोज पोजीशन लेनी चाहिए या फिर रोज ट्रेड करना चाहिए।
डेली ट्रेड करनी है,
देखिए डिम्पी साहब, आने वाले तीन दिनों में, आने वाले तो क्या अगले तीन दिनों में इस मार्केट के अंदर ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी रहेगी और जब वॉलेटिलिटी रहेगी तो आपको मार्केट दो तरफा घूमेगा। न्यूज़ है, इवेंट्स हैं, व्यूज़ हैं, ग्लोबली भी चीज़ें चल रही हैं, एफओएमसी भी आ रहा है, तो इन चीज़ों को लेकर के मार्केट में वॉलेटिलिटी रहेगी। मगर मुझे जो कॉन्फिडेंस आ रहा है कि मार्केट के अंदर ज़्यादा गिरावट क्यों नहीं रहेगी, इसका प्रमुख कारण है कि जो सेलिंग हुई है हिंदुस्तान में वो लोकल है, वो ग्लोबल नहीं है। और क्योंकि ये लोकल सेलिंग है तो हो सकता है कि नीचे लेवल पर आकर मार्केट थोड़ा थम सा जाए। तो तीन बड़े मुद्दे हैं, Adani Group of stocks, FPO से लेकर के उससे सेंटिमेंट हमें कनेक्ट करना चाहिए, बजट में क्या आएगा ये एक तारीख को ही पता लगेगा, और तीसरा एफओएमसी और जो बड़े नंबर्स आ रहे हैं, इन चारों इवेंट का जो मिश्रण जब होता है तो मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी रहेगी रहेगी।
जो थर्सडे
जबरदस्त, शानदार एक एनालिसिस। और इसके अलावा आपको भी एक समझ में आया कि फिलहाल थोड़ा वॉलेटिलिटी रहेगी, आपको थोड़ा संभल कर ट्रेड करना है और आपको कहीं नहीं जाना, आपको सिर्फ ET Now Swadesh ही देखना और ET Now English में देखना है, क्योंकि निकुंज जहाँ भी होते हैं वहाँ भी होते हैं, <laughs> वहीं जा रही है।
वही जा रहा हूँ अभी।
ठीक है, तो हिंदी इंग्लिश दोनों के व्यूअर्स के लिए है।
चलिए जी, शुक्रिया। जी हाँ, जी हाँ।
ठीक है, डन।